तो हेलो बच्चे, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका DJ sir, Keystone coaching centre का डायरेक्टर, और आज हम लोग फिर से जोश होश के साथ मोशन क्लास नाइन का फिजिक्स का पहला चैप्टर का लेक्चर सेवेंथ लेके आए हैं। यानी कि lecture one two three four five six खत्म हो गया है। Equation of motion of uniformly accelerated motion. हम लोग लेक्चर सिक्स में एक्सेलरेशन को पढ़े थे। एक्सेलरेशन क्या था? वेलोसिटी में बदलाव टाइम के हिसाब से, उसे हम लोग क्या बोले थे? एक्सेलरेशन। उसमें हमने मोशन पढ़ा था uniform velocity constant, non uniform velocity change. Uniform acceleration, acceleration का सब कुछ कांस्टेंट, मैग्नीट्यूड डायरेक्शन सब कुछ। नॉन यूनिफॉर्म कुछ भी बदल गया या तो दोनों बदल गया, नॉन यूनिफॉर्म हो गया। हमने स्पीड पढ़ा था डिस्टेंस अपॉन टाइम, वेलोसिटी क्या पढ़ा था? Displacement upon time. स्पीड भी स्केलर, डिस्टेंस भी स्केलर, वेलोसिटी भी स्केलर और डिस्प्लेसमेंट भी स्केलर और एक्सेलरेशन भी, सॉरी स्पीड आपका scalar, distance scalar, velocity vector, displacement vector और acceleration vector quantity. Scalar quantity उन क्वांटिटीज को कहते हैं जो तभी बदलेगा जब उनका वैल्यू बदले। वैल्यू जैसे फाइव मीटर डिस्टेंस, ये तब बदलेगा जब फाइव से सिक्स होगा डिस्टेंस, दूरी। वेक्टर क्वांटिटी वो है जिसे बदलने के लिए वैल्यू तो बदलना पड़ेगा साथ साथ, यानी कि उसका अगर आप वैल्यू बदले तो भी बदल जाएगा, अगर आप उनका मैग्नी सॉरी अगर आप डायरेक्शन बदले तो भी बदल जाएगा। तो आज हमारे पास मोशन लेक्चर सेवन में हम लोग क्या लेके आए हैं, Equations Of Motion आएंगे। जैसे शायद कुछ कुछ बच्चे इनमें से सुनेंगे कि सर Equation Of Motion में first equation of motion, second equation of motion, third equation of motion, equation of motion में कौन कौन सा फॉर्मूला यूज होते हैं, इनको कब कब अप्लाई करना है, इनका सवाल किस पैटर्न आएगा। बच्चे फिर हम फिर आपको ये कहना पड़ रहा है कि आप टेंशन मत ले कि सर आप सिर्फ थ्योरी पढ़ा रहे हैं। बच्चे सिर्फ थ्योरी नहीं, मेरे पास बहुत सारा सवाल है, आप टेंशन ना करें, सिर्फ थ्योरी नहीं है। हाँ पहले सिर्फ हम लोग थ्योरी पढ़ेंगे, उसके बाद जो लेक्चर्स आएंगे सिर्फ सवाल आएंगे। तो थ्योरी एक बार निपटा लेते हैं, फिर सवाल पर एकदम टूट पड़ेंगे हम लोग। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना किसी ताखीर के। यहाँ पर एक स्टार्ट करने से पहले यहाँ कुछ लिखा हुआ है, अगर आप लोग को इंग्लिश पढ़ना आता है तो देख लीजिए इसको क्या करना है, बस ये आपके जिम्मा में छोड़ दिया हम लोग, इसको हम नहीं पढ़ा सकते, ये मेरे लिए आउट ऑफ सिलेबस है, आप लोग को करना है, ये आप लोग को मुझे पढ़ाना है ये चीज। आगे क्या है हमारे पास, equation of uniformly accelerated motion, यानी कि जब हमारे पास एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म होगा। एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म का मतलब क्या है, जब एक्सेलरेशन का वैल्यू भी कांस्टेंट है, सेम है, और एक्सेलरेशन का डायरेक्शन दिशा भी सेम है, उस टाइप का हम लोग क्या बोलेंगे, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। यानी कि यहां पर जो इतना भी Equations Of Motion लिखा गया है, Equations Of Motion में फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये तभी अप्लाई होगा जब हमारा एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, यानी कि यूनिफॉर्म होगा।
तो सवाल में ये तीनों फॉर्मूला लगाने से पहले आपको ये बात कंफर्म करना होगा कि हमारे पास जो एक्सेलरेशन है वो यूनिफॉर्म यानी कि कांस्टेंट है कि नहीं है। अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट या फिर यूनिफॉर्म नहीं हुआ तो ये सब फालतू है, कुछ भी काम नहीं आएगा। यानी कि ये तभी काम का है जब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है। अगर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म नहीं तो ये सब किसी काम का है ही नहीं। बोले सर फिर आप पढ़ा क्यों रहे, क्योंकि मुझे क्या पता है कि सवाल में एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म रहेगा कि नहीं। अगर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म रह गया यार तो लगा देना, नहीं रहा तो आगे बढ़ जाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हाँ, तो equation of uniformly accelerated motion में क्या आएगा, apply when acceleration is uniform, यानी कि जब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म हो, माइंड में इमेज क्लियर कर लीजिए, यूनिफॉर्म का मतलब क्या है, वैल्यू और डायरेक्शन दोनों सेम हो, उस टाइप का मोशन को हम लोग यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन बोलेंगे। अब यहां पर हमने एक फॉर्मूला लिखा है एवरेज वेलोसिटी का, यानी कि यूनिफॉर्म मोशन में हमारे पास जो एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, final velocity plus initial velocity by two, average, इन दोनों का एवरेज, इनिशियल और फाइनल का एवरेज। मान लीजिए कि फाइनल वेलोसिटी है 40, इनिशियल वेलोसिटी है 20, तो एवरेज कितना आ जाएगा यूनिफॉर्म मोशन में, 40 प्लस 20 कितना हो गया 60, 60 का आधा 30। मान लीजिए कि इनिशियल 40 फाइनल 60, तो 60 प्लस 40 100, 100 बट्टे दो पचास, एवरेज आ जाएगा। यानी कि यूनिफॉर्म मोशन में अगर हमें दोनों वेलोसिटी दिया हुआ है शुरू का और बाद का, तो एवरेज क्या करेंगे, दोनों का जोड़ के आधा, दोनों को जोड़ के क्या कर देना है, आधा कर देना है, एवरेज वेलोसिटी आ जाएगा। सिंपली ये भी सवाल पूछ सकते एग्जाम में कई बार। क्या पूछेगा आपको, एक कार था, एक कार था, अभी है नहीं फिलहाल, एक कार था जिसका वेलोसिटी शुरू का 20 किलोमीटर प्रति घंटा था और बाद में कुछ समय बाद बदल कर 40 हो गया, यानी कि बढ़ गया 20 से 40। और यह भी बोला गया कि मोशन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का था। एक चीज आप माइंड में क्लियर कर ले, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मतलब ये नहीं कि वेलोसिटी यूनिफॉर्म हो। यार अगर वेलोसिटी यूनिफॉर्म हो गया, अगर वेलोसिटी में चेंज नहीं आएगा तो फिर एक्सेलरेशन आएगा कहां से? यानी कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन अलग चीज है और यूनिफॉर्म वेलोसिटी अलग चीज है, ये दोनों अलग अलग है, इनको मिलाए नहीं। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब एक्सेलरेशन कांस्टेंट, यूनिफॉर्म वेलोसिटी का मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट। अगर वेलोसिटी अगर यूनिफॉर्म हो गया, अगर वेलोसिटी कांस्टेंट हो गया, फिर एक्सेलरेशन किस बात का? एक्सेलरेशन तो तभी आएगा ना जब वेलोसिटी भी चेंज आएगा, बदलाव आएगा। अगर वेलोसिटी कांस्टेंट रह गया, बदला ही नहीं, तो एक्सेलरेशन किस बात का? ना तो एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म रहेगा ना तो नॉन यूनिफॉर्म रहेगा। आपको सिंपल <coughs> कहने का यह मतलब है, जब भी सवाल में यह बोला जाए कि ये यूनिफॉर्म <coughs> एक्सेलरेटेड मोशन है, जब भी सवाल में यह बोला जाए कि ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन का सवाल है, या फिर आपको ये सवाल का लैंग्वेज से, भाषा से पता चल जाए कि यहां पर कहीं ना कहीं एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है और हमें शुरू का और बाद का वेलोसिटी दे रखा है और एवरेज पूछा है, तो क्या करेंगे? उन दोनों को जोड़ के, जोड़ के आधा। अब आइए हम लोग मुद्दा पर चलते हैं, Equations of Motion. Equation of Motion basically हमारे पास तीन है, first equation of motion, second equation of motion and third equation of motion. पहले हम लोग डिस्कस करेंगे first equation of motion. First equation of motion क्या कहता है? क्या हमने एक्सेलरेशन पढ़ा है? बिल्कुल पढ़ा है। एक्सेलरेशन क्या है? वेलोसिटी में चेंज अपॉन टाइम। वेलोसिटी में चेंज फाइनल माइनस इनिशियल, यही तो चेंज आएगा ना, अंतर, difference, final minus initial upon time, ये एक्सेलरेशन आ गया, वेलोसिटी में चेंज यानी कि एक्सेलरेशन, ठीक है। अब हमने क्या किया, टी को इधर मल्टीप्लाई किया, कोई दिक्कत, किसी को प्रॉब्लम कि सर नहीं रहने दीजिए, अच्छा लग रहा है नीचे, इधर मत कीजिए सर, मत कीजिए ना, नहीं करूंगा, जबरदस्ती करूंगा। ये टी को ए के साथ मल्टीप्लाई कीजिए तो v माइनस you कितना आ जाएगा, a into T, A T आ गया। अब यहां से v माइनस you बराबर कितना आ गया, ए टी, ये टी ए के साथ मल्टीप्लाई हो गया। अब यहां पर ये u किस में है, माइनस में, जब u इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस, प्लस हो गया। तो यहां से हमारे पास फाइनल वेलोसिटी क्या आ गया, initial velocity plus A T. ये हमारे पास क्या है, first equation of motion. Directly exam में ये भी पूछ सकते हैं। पहला सवाल तो यहां पर बनेगा कि यूनिफॉर्म मोशन में एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होगा, u plus v by two. दूसरा सवाल ये पूछेगा कि फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन का फॉर्मूला क्या है, v बराबर u प्लस ए टी। यानी कि, यानी कि इसमें क्या बोला जाएगा, एक कार था, उसका शुरुआत का स्पीड <coughs> इतना था, इनिशियल, इनिशियल मतलब शुरू का वेलोसिटी इतना था, और कुछ टाइम बाद, हाँ इनिशियल सॉरी शुरुआत का वेलोसिटी इतना था और एक्सेलरेशन इतना था। अब इतना कुछ समय बाद <coughs> उसका फाइनल वेलोसिटी कितना होगा, किस पैटर्न का सवाल बोलेगा, पूछा जाएगा आपसे, ध्यान दीजिए। जैसे किस पैटर्न का सवाल पूछा जाएगा कि एक कार है, शुरुआत का, शुरू में इसका वेलोसिटी u कितना था, 10 मीटर पर सेकेंड, और एक्सेलरेशन मान लीजिए कि 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और ये पूछा जाएगा कि 5 मिनट बाद इसका वेलोसिटी क्या होगा। यानी कि equation, first equation of motion से आपसे बेसिकली फाइनल वेलोसिटी के बारे में पूछा जाएगा। शुरू का सब कुछ दिया हुआ रहेगा, शुरू, शुरू का स्पीड दिया हुआ रहेगा, एक्सेलरेशन दिया हुआ रहेगा, यानी कि u दिया हुआ है, a दिया हुआ है, और कितना टाइम बाद यानी कि t भी दिया हुआ रहेगा। और हमसे v पूछेगा तो v हम लोग क्या करेंगे, u plus A T, u initial velocity, a uniform acceleration और t जो टाइम रहेगा।
आपको एक चीज याद रखना है, कभी कभार, कभी कभार सवाल में इनिशियल वेलोसिटी इनडायरेक्टली दिया हुआ रहता है, यानी कि आपसे यह बोला जाएगा कि कार अपना मोशन रेस्ट से शुरू करता है, यानी कि कार पहले रुका हुआ है, रेस्ट में है। अगर रेस्ट में रहेगा तो इनिशियल वेलोसिटी कितना आएगा? जीरो। तो ये बात आपको गांठ बांध लेना है। कभी भी अगर ये पूछा जाए कि मोशन रेस्ट से शुरू हो रहा है, यानी कि कोई कार रेस्ट में था चलना शुरू किया, कोई प्लेन रेस्ट में था चलना शुरू किया, कोई बाइक रेस्ट में था चलना शुरू किया, यानी कि जो रेस्ट से चलेगा तो रेस्ट में उसका इनिशियल वेलोसिटी हमेशा कितना आएगा? जी। एग्जाम में ये बोले या नहीं, लेकिन आपको पॉइंट आउट करके याद रखना है कि मुझे सर ने बताया था कि यार ये मोशन रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि कहीं ना कहीं you zero दिया हुआ है, डायरेक्टली जीरो पुट कर दो, यहां दिमाग नहीं लगा देगा। पता चला कि अब एग्जाम में ढूंढने बैठ गए, सर you तो पूरा पेपर में कहीं भी नहीं है, सर you तो दिया हुआ ही नहीं है, सर you तो गिवन है ही नहीं, तो क्या करें, क्या सवाल छोड़ दे क्या? नहीं, सवाल में देखो कहीं ना कहीं क्लू गिवन होगा कि मोशन यानी कि पार्टिकल रेस्ट से स्टार्ट हुआ, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी दिया हुआ नहीं है क्वेश्चन में, लेकिन हाँ जीरो है, मानना पड़ेगा जीरो। तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन में क्या आ गया, v बराबर u plus A T. V हमारे पास क्या है, फाइनल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी यानी कि बाद वाला वेलोसिटी, चलने के बाद जो बाद वाला जो फाइनल वेलोसिटी आएगा उसे हम लोग क्या नाम देते हैं, v। दूसरा हमारे पास क्या था, u। u मतलब शुरुआत का वेलोसिटी, ये जीरो भी हो सकता है, कब, जब रुका हुआ रहेगा और चलना शुरू करे। U क्या है हमारे पास, इनिशियल वेलोसिटी है, शुरुआत का वेलोसिटी। ए क्या है हमारे पास, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, ये भी गिवन रहेगा। और टी क्या है हमारे पास, टाइम है। तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन क्या कंक्लूजन निकल के आया कि v बराबर u plus A T, जहां पर v final velocity है, बाद वाला वेलोसिटी, पहुंच के जाने के बाद वाला वेलोसिटी, u initial शुरुआत का वेलोसिटी, a acceleration और t time. ये फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन समाप्त। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या आएगा, second equation of motion. Second equation of motion क्या आएगा, s। S क्या है, ट्रेवल डिस्टेंस, यानी कि पार्टिकल ने कितना दूरी तय किया। क्या होगा, ut plus half A T square. इसमें सवाल कैसे बनेगा, एग्जाम में क्या रहेगा, a particle start its motion with initial velocity this. कोई पार्टिकल अपना मोशन इनिशियल वेलोसिटी इतना से स्टार्ट किया with acceleration this, then after given time What will be the travel distance of that particle. यानी कि मान लीजिए कि यहां पर एक कार है, ये कार है, हाँ ये कार है, बोर्ड मिटाने वाला कार है, बोर्ड में चलता है ये कार, ये कार है और इसका शुरू का कुछ वेलोसिटी है, मान लीजिए कि ये 10 मीटर पर सेकंड से चल रहा है ये कार, 10 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से चल रहा है, यानी कि शुरू का वेलोसिटी you 10 है, 10 मीटर पर सेकंड, और एक्सेलरेशन 5 है। ये बोला गया है कि इसका वेलोसिटी कितना है 10 और एक्सेलरेशन 5, तो 5 मिनट बाद ये कितना दूर चल गया होगा। यानी कि ये जो कार है जिसका वेलोसिटी 10 है और एक्सेलरेशन 5 है, ये इतना वेलोसिटी और इतना एक्सेलरेशन लेकर 5 मिनट में कितना दूरी तय करेगा, 10 मिनट में कितना दूरी तय करेगा, 15 मिनट में कितना दूरी तय करेगा, कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, चलेगा, उसी वही हम लोग निकालेंगे सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन। यानी कि सेकेंड इक्वेशन मोशन का काम क्या है, हमें ट्रेवल डिस्टेंस निकालना कि एक पार्टिकल था, उसने चलना शुरू किया इतना स्पीड से, इतना एक्सेलरेशन से, इतना टाइम बाद वो कितना डिस्टेंस चल चुका होगा। तो एस से एस आप याद रख सकते हैं, सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन में एस बराबर U T plus half A T square आएगा, एस बराबर U T plus half A T square. U वही इनिशियल वेलोसिटी, ए एक्सेलरेशन और टी टाइम। फिर बता रहे किस टाइप का सवाल पूछा जाएगा, इसमें देखिए ध्यान, आपको क्या निकालना है, ट्रेवल डिस्टेंस। आपको क्या बोला जाएगा, एक मोटरसाइकिल था, इतना स्पीड से जा रहा था, यानी कि शुरू का वेलोसिटी इतना है और एक्सेलरेशन भी दिया हुआ रहेगा। अब बोलेगा कुछ समय बाद, कुछ समय बाद इसका ये कितना डिस्टेंस चल चुका होगा, तो हम लोग इस डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, हमें शुरू का वेलोसिटी पता होगा, टाइम भी दिया हुआ रहेगा कि इतना टाइम बाद, उसके बाद एक्सेलरेशन दिया हुआ रहेगा कि इतना एक्सेलरेशन से चल रहा था, और टाइम भी दिया हुआ रहेगा, तो U T plus half A T square से हम लोग डिस्टेंस आराम से निकाल सकते हैं। डिस्टेंस का ऐसा यूनिट क्या है, मीटर, वेलोसिटी और स्पीड का क्या है, मीटर पर सेकेंड, एक्सेलरेशन का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और टाइम का क्या रहेगा, सेकेंड रहेगा। अब एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन आता है कि सर बच्चे, कुछ बच्चे ये पूछते हैं कि सर हमें ये कब किस हिसाब से लगाना है, metre second time, metre per second square. तो ये निर्भर करेगा आपका ऑप्शन पर, यानी कि किस टाइप से पूछा गया। सवाल में खुद पूछेगा कि हमें जो डिस्टेंस है वो सेंटीमीटर में चाहिए कि मीटर में चाहिए कि किलोमीटर में चाहिए, तो हम लोग पूरा ऐसा यूनिट में निकालने के बाद वो जिस हिसाब से पूछेगा उस हिसाब से हम लोग कन्वर्ट कर देंगे। अब हमारे एस बराबर U T plus half A T square में एस हमारे पास क्या था, travel distance in time T, यानी कि टाइम जितना टाइम था उतना टाइम में वो पार्टिकल ने कितना दूरी तय किया। हमें यू भी दिया हुआ रहेगा, शुरू का स्पीड इतना था जीरो भी हो सकता है, एक्सेलरेशन भी दिया हुआ रहेगा, और ये पूछा जाएगा कि इतना समय बाद ये कितना दूरी तय करेगा, यानी कि एस क्या है, ट्रेवल डिस्टेंस, जितना दूरी वो आगे बढ़ा चला।
You initial velocity, शुरुआत का वेलोसिटी, ठीक है, टी क्या है, टाइम, ए क्या है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। तो सेकेंड Equations Of Motion में क्या याद रखना है हमें, इसमें क्या पूछेगा कि पार्टिकल ने कितना दूरी तय किया, उसके लिए हमें वो क्या देगा, इनिशियल वेलोसिटी देगा, टाइम देगा, एक्सेलरेशन देगा। यार यानी कि सब कुछ दिया हुआ रहेगा, हाँ बस सिर्फ आपको पहचानना है इसमें पूछा क्या गया है और कौन सा इक्वेशन लगाना है। लेकिन हाँ हमेशा याद रखें, हमेशा याद रखें कि Equations Of Motion लगाने से पहले हमेशा ये कंफर्म कर ले कि एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है कि नहीं है। बच्चे मैं बार-बार क्यों इतना बार कह रहा हूं, इसका यही कारण है कि बच्चे को जहां पर वेलोसिटी एक्सेलरेशन दिखता है इन तीनों में से किसी एक को घुसेड़ देता है उसमें। उसके बाद फिर बोलते हैं कि सर आंसर नहीं आया। आंसर कैसे आएगा यार, ये तीनों तो तभी लगता ना जब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म होता, कांस्टेंट होता। अब जब एक्सेलरेशन बदल गया है, यूनिफॉर्म नहीं है, कांस्टेंट नहीं है, फिर ये तीनों कुछ काम का ही नहीं है, क्योंकि टॉपिक स्टार्ट ही हुआ है यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। अगर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म नहीं रहा फिर ये Equations Of Motion बन ही नहीं सकता है। Equations Of Motion तो इसी शर्त पे बना है कि एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म रहे। Apply when acceleration is uniform. अगर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म नहीं रहे फिर आप कुछ बच्चे सवाल पूछेंगे सर फिर हम लोग ये पहचानेंगे कैसे कि एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है कि नहीं। वो सवाल में या तो देगा, वो सिंपली क्या देगा, एक्सेलरेशन का वैल्यू देगा, ए बराबर 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। देखिए हाँ ये एक अच्छा सवाल था कि सर हम लोग पहचानेंगे कैसे सवाल में कि एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है कि नहीं है, आप कुछ पहचान बताइए। तो आइए पहचान बताते हैं, पहचानेंगे कैसे। ये भी सही बात है कि सर हाँ पहचान कैसे पाएंगे, क्योंकि हम लोग तो आप जो पढ़ाए हम लोग तो लगा देंगे। पहले आप हमें पहचानना सिखाइए कि सवाल में कब कब हमें Equations Of Motion लगाना है। आइए पहचानना सिखाते हैं आप। मान लीजिए सवाल में ये पूछा जाए, ऐसा गिवन होगा कि acceleration 5 metre पर सेकेंड स्क्वायर इस टाइप का दिया हुआ है। ये जो एक्सेलरेशन 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, यानी कि यहां पर एक्सेलरेशन कितना है 5, और ये कांस्टेंट है यानी कि बदलेगा नहीं, ये 5 ही रहेगा। ये पांच, फाइव जो वैल्यू है ना ये बदलेगा नहीं, एक साल बाद ही 5 ही रहेगा यहाँ पर। यानी कि एक्सेलरेशन अगर कुछ वैल्यू में दिया रहे 5 10 15 20 30 35 40, यानी कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट माना गया है, यानी कि यहाँ पर एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट है। ओके, अब समझ जाएंगे मोशन क्या है, एक्सेलरेशन कांस्टेंट रहेगा तो। आप आप कहीं अगर ऐसा दिया है ए बराबर two x plus five metre पर सेकेंड स्क्वायर, अगर इस फॉर्म में दिया हुआ रहे, आपको समझ जाना है कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है। क्यों कांस्टेंट नहीं है? क्योंकि यहाँ पर x भी आ गया है। अगर x को अगर हम लोग बदल देंगे, x को 2 रखेंगे तो एक्सेलरेशन दो दूना चार प्लस पांच नौ हो गया। X को 3 रखेंगे, तीन दूना छह प्लस पांच ग्यारह हो गया। X को 4 रखेंगे, चार दूना आठ प्लस पांच कितना हो गया, 13 हो गया। यानी कि एक्सेलरेशन यहाँ पर बदलता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ कुछ बदलने वाला चीज था नहीं एक्स वाई जेड, यहाँ बदलने वाला चीज है, यानी कि ये नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है। तो इस टाइप के केस में ये कुछ भी अप्लाई नहीं होगा, इस टाइप के केस में अप्लाई होगा।
अब हमारे पास थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन में क्या आएगा, वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S, वही सेम है, we final velocity है, you initial velocity है, ए एक्सेलरेशन है यूनिफॉर्म और एस ट्रेवल डिस्टेंस है। अब ये कब अप्लाई करना है, किस टाइप के सवाल में, जैसे मान लीजिए कि सवाल ये पूछा गया है a particle starts with initial velocity 50 kilometre per hour, शुरू का velocity 50 kilometre per hour, after some time, कुछ देर बाद, after some time it's apply brake, उसने ब्रेक लगाया, then it's after some time it's apply brake, then its final velocity became 20। शुरू में कितना था 50, लेकिन ब्रेक लगाएँगे तो ऑब्वियस गाड़ी स्लो होगा यार, ब्रेक लगाएँगे तो स्पीड कम होगा ना, वेलोसिटी कम होगा, 20 हो गया। अब ये पूछेगा how much distance it will travel before coming to rest, यानी कि आप गाड़ी रुकने से पहले कितना दूरी चलेगा। जैसे मान लीजिए कि गाड़ी अच्छे चल रहा था 50 किलोमीटर प्रति घंटा का रफ्तार से, 50 किलोमीटर प्रति घंटा का रफ्तार से चल रहा था, अचानक ब्रेक लगाए, ब्रेक लगाने से गाड़ी स्लो होगा, स्लो होगा कि नहीं, यानी कि वेलोसिटी कम हो गया है, पहले ज्यादा था 50 था, अब कम हो गया क्योंकि ब्रेक लगा दिया, अब गाड़ी धीरे धीरे होगा, स्लो होगा। अब ये पूछा गया कि रुकने से पहले, जैसे मान लीजिए कि ये तो कंफर्म है, अगर हम लोग गाड़ी पर अगर हम लोग ब्रेक लगाएँगे, भाई अगर हम लोग गाड़ी पर ब्रेक लगाएँगे तो वो थोड़ा देर बाद रुक जाएगा। गाड़ी पर आप ब्रेक लगाइए तभी नहीं रुकेगा। मान लीजिए कि स्पीड में है आपका बाइक, स्पीड ज्यादा है तो जस्ट ब्रेक लगाएँगे उसी टाइम नहीं रुकेगा, थोड़ा दूर आगे चलेगा और थोड़ा दूर चलने के बाद रुकेगा, यही शर्त है। अब यही पूछा गया है कि कितना दूर रुकने से पहले चला, यानी कि गाड़ी मान लीजिए कि 5 मीटर बाद रुकता, तो यही 5 मीटर पूछा जाएगा हमसे कि जस्ट गाड़ी तो रुकने से पहले कितना दूर चला, यानी कि ब्रेक लगाए और रुकने से पहले गाड़ी तो रुकेगा उससे पहले कितना दूर चलने के बाद रुकेगा। इस टाइप का सवाल में थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन लगेगा। अब सवाल से समझ जाएँगे। अब यहां पर है कब कौन सा इक्वेशन लगाना है, तो पहला बात तो क्वेश्चन खुद बताएगा, क्वेश्चन सबको पता चल जाएगा कि क्या पूछा है, और चला हुआ दूरी पूछा है या फिर रुकने से पहले वाला दूरी पूछा है, बिफोर कमिंग टू रेस्ट वाला पूछा है, उस टाइप के ऐसे प्रॉब्लम तो नहीं। जब हम लोग सवाल प्रैक्टिस करेंगे तो आपको हम बता देंगे, पहचानना कैसे सीखेंगे, सवाल सवाल प्रैक्टिस के टाइम में आ जाएगा। या फिर पूछा गया कि ट्रेवल या फिर कवर डिस्टेंस, ये पूछा जाएगा कि कितना दूरी कवर किया, शुरू का वेलोसिटी इतना था, एक्सेलरेशन इतना था, ये इन दोनों में अंतर है थर्ड और सेकंड इक्वेशन में। सेकंड इक्वेशन में सेकंड इक्वेशन क्या कहता है कि शुरू का वेलोसिटी और एक्सेलरेशन लेकर वो कितना दूर चला, जितना दूर चल पाएगा वो। और थर्ड में क्या बोलता है कि ब्रेक वगैरह लगाने के बाद कितना दूर चला, रेस्ट में आने से पहले कितना दूर चला, वो क्या कौन कहता है third. Distance cover before rest, रुकने से पहले, अगर ऐसा कुछ रहे तो इक्वेशन थर्ड आएगा। ट्रेवल या फिर कवर डिस्टेंस में इक्वेशन सेकंड लगाना है, और कुछ इंफॉर्मेशन दिया हुआ नहीं है डिस्टेंस के बारे में तो इक्वेशन फर्स्ट लगाना है कि इक्वेशन फर्स्ट कब अप्लाई होगा ये पूछा जाएगा। किसी पार्टिकल का शुरू का वेलोसिटी इतना है, एक्सेलरेशन इतना है, इतना टाइम बाद फाइनल वेलोसिटी कितना होगा।
तो बच्चे I hope आपको Equations Of Motion समझ में आ गया होगा। यहाँ पर फर्स्ट सेकंड थर्ड का आप कौन सा लगाना है हम लोग सवाल में भर भर कर देख लेंगे। तो बस जाने से पहले आप शायद मेरा काम कर दिए होंगे, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल में नया हैं तो वीडियोस को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाइए। Thanks, धन्यवाद बच्चे, मिलते हैं लेक्चर एट में।